मौसम समाचार में आपका स्वागत है मौसम की लेटेस खबर पाने के लिए तुरम सब्सक्राइब करें यूएंबी नूस को और कि जिले की मौसम चानकारी आप जानना चाहते हैं हमको नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं के लिए देखते हैं कैसे रहेगा पुर्देश की मौसम कहा दक्षुन भारत के तमाम हिस्सों में गरज के साथ बुनाबावी होने से मौसम खुश्नमा हो गया इसे बीच भारतिय बॉसम विभाग I.M.D. ने देश के तमाम इलागों में तेज बारश की जितावनी चारी की इरान के रास्ते उत्तर पश्रिम भारत में प्रवेश करके मार्श के बाद से लगतार भारत को भिगो रहे पश्रमे विक्षोवू की चेन पर अब कुछ दिरों के लिए ब्रेक लग गया है हाला कि अरब सागर और 60 दक्षुन पाकिस्तान के ऊपर कम दबाव का वायू श्यत्र बने होनी की वज़ा से देश के कोछिस्तों में अब भी बारिश हो रही है पिशले 24 घंटों के दोरान रजिस्तान के फश्रमी हिस्तों में दूल भरी आधी आई और गरज के साथ हल्की बारिश होई इसके साथ ही सिक्किम अरुनाचल पडेश, आंतरी तमलनाडू, केरल, उतरी करनाटक, दक्षन पश्रम मध्य पदेश के कोछिस्तों, उतरी मध्य महराश और वधर्ब में भी हल्की बारिश होई आपको बता दे, देली अंसियार के लोगों को मंगलवार को पीछन गर्मी का सामना करना पड़ा, देली का दितम तापमान 36 दिगरी तक पहुंच किया, वही अन्य राज्जियों में भी गर्मी का सार देखने को मिला हाला कि रजिस्तान के पाशन में हिस्सो, अरणाशल प्रदेश, सिक्किम, तमलनाडू, केरल और कई लाकों में हल्की बारिश देखने को मिली है देले NCR में बुद्वार को भी मौसम साफ रहने का नुमार है, यानि गर्मी और बढ़ेगी, वही 6-7 रज्ज ऐसे भी हैं जहां आज बारिश की संभावना जट आई गई स्कायमिट की मुताबिक अगले 24 घंटों में बश्च में हिमाले, तर्टिय करनाटक, लक्षदीर, तमलनाडू और कुछे राज्जों में हल्की बारिश हो सकती है इसके अलावा केरल और अर्नाचिर प्रदेश में भी हल्की बारिश हो सकती है प्रदेश की गंगा के मदानी लाकों में मध्यन से तेज हवा चलने की उम्मीर है इसके अलावा 13 अप्रेल को यूपी और हर्याना के कई हिस्सों में 25-30 किलमीटर की रफ्तार के साथ हवाय चलेंगी आपको बता दे इससे पहले मौसम में भागने अगले 5 दिनों के दोरान मौसम की जानकारे देते हुए बुलेटिंग में बताया था कि धीरे धीरे अब तापमान बढ़ना शुरू होगा और 13 अप्रेल से 19 अप्रेल के बीच देश के कई हिस्सों में लूच चलेगी इनलाकों में हो सकती है बारिश मादे महराच, माराटवाडा, कोकण और गेरल में भी आगामी तिन दिनों में आंधी और तूफान के साथ भारी बारिश की संभावना जताई गई है इतना ही नहीं इन इलाकों में बारिश के साथ ओलावरश्टी और बिजली गिरने की चेतावनी भी जारी की गई इसके अलावा ओदीश और सिक्किम और बंगाल में आज दो दिन तक बिजली की चामक और काले बादलों की गारज के साथ तेज बारिश की संभावना है वही इस दोरान तेज हवाम का दौर भी देखने को मिल सकता है वही उत्तरा खंड के आगामी कुछ दिनों में तेल धूप के साथ चलचलाती गर्मी लोगों को आफ़त बन सकती है साथ ही मनानी इलाकों में पारे में 34 डिग्री जबकि पहाड़ी हस्तों में 2-3 डिग्री की बढ़ोतरी दरज की जा सकती है राजी के जातर अलाकों में अधिक्तम ताफ मान 22 डिग्री सेल्सिस के पार पहुँच किया है वीडियो को अनक तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपका दिन शबहो